जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के लिए वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर मॉडल पेपर। ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दूसरा मॉडल पेपर है पीजीटी प्रवक्ता चयन परीक्षा का। तो हिंदी का ये मॉडल पेपर है, यहाँ पर पूरा अवश्य देखना है आपके लिए ये वीडियो। 125 क्वेश्चन आपके यहाँ पर कवर करवाएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है अपने। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें और जो चैनल पर पहली बार आए हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन अवश्य दबाएं, ताकि इसी प्रकार के आपके बहुत सारे मॉडल पेपर आने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य आपके लिए करना है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर जो है 125 क्वेश्चन कवर करेंगे, तो इनमें से कौन द्विवेदी युग का कवि नहीं है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि सोहनलाल द्विवेदी। आखिरी में आपके लिए बताना है कि कितने आंसर आपसे सही बने हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, त्यागपत्र उपन्यास के लेखक का नाम है क्या है? त्यागपत्र उपन्यास के लेखक का नाम आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है जैनेन्द्र कुमार। जैनेन्द्र कुमार आपका यहाँ पर सही आंसर है। भक्तमाल के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया, भक्तमाल के रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि नाभादास। नाभादास आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, हिंदी का पहला उदंत मार्तंड की प्रकाशन भूमि थी दिल्ली, इलाहाबाद, कलकत्ता या काशी। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चार है और चार का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि कलकत्ता आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हंस पत्रिका के संपादक का नाम बताना है। तो हंस पत्रिका के जो संपादक थे वह कौन थे, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आपका जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर आपका चार यानी कि प्रेमचंद आपका यहाँ पर सही आंसर है। अनंत शब्द की सही संधि विच्छेद बताना है क्वेश्चन नंबर छः में आपके लिए यहाँ पर। अनंत शब्द की सही संधि विच्छेद यहाँ पर क्या होगी? तो क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी, अन धन अंत आपका अनंत होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। आपके लिए यहाँ पर अशुद्ध अशुद्ध शब्द का चयन करना है। तो अशुद्ध शब्द कौन सा होगा आपका यहाँ पर? तो विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है, शमश्रु आपका यहाँ पर सही आंसर है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो प्रस्तुत पद की रचयिता का नाम बताना है, ये पद किसका है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। सूरदास, मीराबाई, कुंभनदास या तुलसीदास। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है मीराबाई, आपका विकल्प नंबर तीन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए, नीलोत्पल शब्द में समास है, इस शब्द में कौन सा समास है ये आपके लिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर बताना है। तो नौ का सी राइट आंसर है कर्मधाराय, कर्मधाराय आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रजिया बेगम किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर बताना है, रजिया बेगम ये रचना किसकी है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है दस का किशोरी लाल गोस्वामी आपका यहाँ पर सही आंसर है। परूस का विलोम शब्द यहाँ पर आपके लिए बताना है। परूस, ये आपका यहाँ पर परूस लिखा है और इसका जो विलोम शब्द है वह क्या होगा? तो 11 का राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि कोमल, कोमल आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है, चतुरी चमार उपन्यास है किसका है, ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर बारह। तो बारह का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है कि कालिदास हजारा की रचना है, भारतेंदु, चिंतामणि, घनानंद या कालिदास। कालिदास हजारा की रचना है तो आपका सही आंसर है तेरह का विकल्प नंबर आपका डी यानी कि कालिदास आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है किसान के रचनाकार कौन है? चौदह का राइट आंसर आपका यहाँ पर बताना है, किसान के रचनाकार है मैथिली शरण गुप्त। अगला क्वेश्चन सा, सागर मुद्रा के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सागर मुद्रा के लेखक, तो आपका राइट आंसर है अज्ञेय, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर दो। अगला क्वेश्चन है प्रत्यक्ष में संधि है, गुण, यण, दीर्घ, अयादि। तो आपका सोलह का जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर सी यानी कि यण, यण आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कली कौतुक रूपक के लेखक हैं, तो इसके लेखक आपके लिए बताना है, तो इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो क्वेश्चन नंबर है अपना सत्रह और सत्रह का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर डी प्रताप नारायण मिश्र आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह यहाँ पर पूछा गया है कि प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना लंदन में किसके प्रयत्न से हुई थी? तो किसके प्रयत्न से या सहयोग से हुई थी ये आपके लिए बताना है। तो अठारह का आपका विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, मुल्क राज आनंद एवं सज्जाद जहीर आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो तत्वदीप निबंध किसकी रचना है, ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस में बताना है। तो उन्नीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। रूपा जीवा उपन्यास है किसका है? लक्ष्मी नारायण लाल, राजेंद्र यादव, लक्ष्मी नारायण मिश्र, अमृतलाल नागर। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है बीस का विकल्प नंबर एक यानी कि लक्ष्मी नारायण लाल आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? मनीषी की या, लोक यात्रा किसकी जीवनी है? मनीषी की लोक यात्रा ये जीवनी है, किसकी जीवनी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है इक्कीस का विकल्प नंबर डी यानी कि कवि नाथ गोपीराज आपका यहाँ पर सही आंसर है। संन्यासी के, संन्यासी किसकी कृति है? संन्यासी के लेखक बताने यशपाल, निराला, नागार्जुन या इलाचंद्र जोशी। बाईस का राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है? बाईस का राइट आंसर डी यानी कि इलाचंद्र जोशी आपका सही आंसर है। आनंद कादम्बिनी का प्रकाशन कहाँ से होता था? बनारस, मिर्जापुर, कानपुर, इलाहाबाद।
तो आदम आनंद कादम्बिनी का जो प्रकाशन होता था, यह होता था कहाँ से? तो विकल्प नंबर सी यानी कि मिर्जापुर से। अगला क्वेश्चन, कविता के नए प्रतिमान के लेखक कौन है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी डॉक्टर नामवर सिंह। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना धर्मवीर भारती की नहीं है? तो यहाँ पर नहीं बताना है धर्मवीर भारती की कौन सी रचना नहीं है। तो पच्चीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि सूर्य का स्वागत। विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर देख लेते हैं, जैनेन्द्र का पहला कहानी संग्रह कब प्रकाशित हुआ? जैनेन्द्र का पहला कहानी संग्रह कब प्रकाशित हुआ? क्वेश्चन नंबर छब्बीस है और छब्बीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी उन्नीस सौ उनतीस आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है, जुगमान चरित्र नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? इसके लेखक आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है सत्ताईस का विकल्प नंबर बी यानी कि कृष्णदास आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वासुदेव सिंह किसका वास्तविक नाम है? वासुदेव सिंह, नागार्जुन, केदारनाथ सिंह, त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल। तो वासुनाथ, वासुदेव सिंह किसका वास्तविक नाम है? तो अट्ठाईस का विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है त्रिलोचन। अगला क्वेश्चन है, कला परिच्छेद के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर उनतीस है अपने यहाँ पर कला परिच्छेद के यहाँ पर लेखक बताना है। तो उनतीस का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर क्या होगा? राइट आंसर बी यानी कि विकल्प नंबर दो दंडी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनमाना में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय या बहुव्रीहि। तीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है आपका तीस का विकल्प नंबर एक यानी कि अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन है, इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? पुल्लिंग शब्द बताना है, दया, निर्धनता या बुढ़ापा, दुर्घटना। तो इकतीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि बुढ़ापा आपका सही आंसर है। हैजा किस भाषा का शब्द है? अरबी, पुर्तगाली, फारसी या तुर्की। हैजा, हैजा बताना है तो हैजा जो है यह अरबी भाषा का शब्द है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए, शारदिया के, शारदिया के नाटककार हैं कौन है? ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आंसर बताना है। तो तैंतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि जगदीश चंद्र माथुर आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, हिंदी का सर्वप्रथम गीति नाट्य है। हिंदी का सर्वप्रथम गीति नाट्य कौन सा है? करुणालय, प्रभात, अनघ या पंचवटी प्रसंग। तो चौंतीस का जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर चौंतीस है और करुणालय आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आंख के अंधे गांठ के पूरे मुहावरे का अर्थ है। इस मुहावरे का अर्थ आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो पैंतीस का जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर बताना है। पैंतीस का राइट आंसर वह है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर है, धनी परंतु मूर्ख। धनी परंतु मूर्ख आपका सही आंसर है। चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं, कितनी होती हैं ये आपके लिए बताना है। छत्तीसवां क्वेश्चन है और छत्तीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि ग्यारह आपका यहाँ पर सही आंसर है। ग्यारह आपका राइट आंसर है, छत्तीस का विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है।
आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर तीन होगा राइट आंसर, तीन यानी कि सोलह आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रामस्य में कौन सी विभक्ति है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। रामस्य में कौन सी विभक्ति है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है सैंतीस का विकल्प नंबर एक यानी कि षष्ठी आपका सही आंसर है। बांधो ना नाव इस ठाव के लेखक कौन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस और इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर अड़तीस का एक उपेंद्रनाथ अश्क आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, गोसाई चरित के जो रचयिता है वह कौन है, तो उनतालीस का आपका जो सही आंसर है उनतालीस का गोसाई चरित के रचयिता हैं, तो उनतालीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, बेनी माधव आपका सही आंसर होगा। सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक तत्व था, वज्र था, अग्नि था, ज्ञान था या चित्र। तो चालीस का आपका जो सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि ज्ञान आपका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे, सुमेलित नहीं है, तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि कपास करपट आपका राइट आंसर होगा। चंपू के भेद हैं, दो हैं, पाँच हैं, तीन हैं या छः हैं, तो आपका बयालीस का जो राइट आंसर है वह है बयालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि दो है। अंधेरे का तत्सम क्या होगा? अंधेरे का तत्सम बताना है, अंधेरे का तत्सम, तो आपका यहाँ पर तैंतालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि अंधकार आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका है, तार सप्तक है या नमे नम, नमयप्ते है, प्रतीक है, नई कविता है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चवालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि तार सप्तक। अगला क्वेश्चन है, बेपथु कैसा अनुभव है, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है और पैंतालीस का जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि सात्विक। अगला क्वेश्चन है, हिंदी प्रदीप नामक पत्र किसके द्वारा निकाला गया? ये क्वेश्चन एक बार नहीं कई बार आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है। और हिंदी प्रदीप नामक पत्र किसके द्वारा निकाला गया, तो आपका छियालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि बालकृष्ण भट्ट आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रवास की डायरी के लेखक कौन है? प्रवास की डायरी के लेखक आपके लिए बताना है, नगेंद्र हैं, दिनकर, हरिवंश राय बच्चन या मुक्तिबोध। तो सैंतालीस का विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर हरिवंश राय बच्चन। इलाचंद जोशी की प्रथम कहानी है, कौन है? सजनवा है, चौथे विवाह की पत्नी है या प्रेतात्मा है, या ये आपका यहाँ पर क्या होगा अड़तालीस का राइट आंसर। तो अड़तालीस का विकल्प नंबर सजनवा आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर दिख नहीं रहा क्या है, तो सजनवा आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर आपका सही आंसर है। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी है, कौन सी है? पुरस्कार है, सालवती है, माधव मधवा है या ग्राम है? तो उनचास का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर डी यानी कि ग्राम। अगला क्वेश्चन है, महाकवि भास का नाटक नहीं है, नहीं है तो कौन सा नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है पचास का विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, यानी कि क्या है, सावव दत्ता, सावव दत्त सॉरी वासव दत्ता आपका यहाँ पर सही आंसर है, वासव दत्ता। अगला क्वेश्चन है, रघुवंश।
रघुवंश महाकाव्य में कितने सर्ग हैं? सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का राइट आंसर बताना है तो इक्यावन का आपका सही आंसर है। क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर सी यानी कि उन्नीस सर्ग है इसमें। अगला क्वेश्चन है, सहसा विदित न क्रियाम किसका प्रिय जो श्लोक है? ये श्लोक है आपका बताना है किसका ये श्लोक है आपके लिए बताना है। किसका प्रिय श्लोक है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का राइट आंसर तो भारवी आपके यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अभिज्ञान शकुंतलम का कौन सा अंश सबसे महत्वपूर्ण है? तो वह कौन सा अंक है जो सबसे महत्वपूर्ण है अभिज्ञान शकुंतलम का? तो आपका राइट आंसर होगा तिरपन का विकल्प नंबर डी यानी कि चतुर्थ। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए निम्नलिखित में से शुद्ध रूप चुनिए। यहाँ पर शुद्ध बताना है कौन सा शुद्ध रूप होगा। चौवन का सही आंसर, तो चौवन का विकल्प नंबर आपका एक राइट आंसर है। निर्लिप्त आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जिसे किसी से लगाव ना हो उसे एक शब्द में आपके लिए बताना है। एक शब्द में आपका यहाँ पर क्या होगा तो बताइए। एक शब्द में जिसे किसी से लगाव ना हो तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है पचपन का क्या है विकल्प नंबर एक यानी कि निर्लिप्त आपका सही आंसर होगा। हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रियतम लेखक हैं तो कौन है ये आपको छप्पन का राइट आंसर बता। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। और हिंदी में शिकार साहित्य की अप्रियतम अप्रियतम लेखक जो हैं वह हैं कौन है? तो आपका राइट आंसर है छप्पन का विकल्प नंबर बी यानी कि श्री राम शर्मा। एक बूंद सहसा उछली की रचना की विधा है क्या है? यात्रा वृत्तांत है, यात्रा वृत्त है, डायरी है, संस्मरण है, रिपोर्ताज है। तो संतावन का सही आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि यात्रा वृत्त आपका सही आंसर होगा। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो ये आपके लिए पता है। संस्कृति के जो चार अध्याय ये रचना है अज्ञेय, दिनकर, मुक्तिबोध या प्रसाद, तो आपका सही आंसर है अंठावन का विकल्प नंबर सी यानी कि दिनकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। दिनकर राइट आंसर है बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन कनुप्रिया के लेखक हैं तो आपका यहाँ पर है उनहत्तरवा सॉरी उनसठवा क्वेश्चन पूछा गया है कनुप्रिया के लेखक, तो आपका राइट आंसर है धर्मवीर भारती आपका सही आंसर है। नेताजी कहन के लेखक कौन है? तो क्वेश्चन नंबर साठ आपसे यहाँ पर पूछा गया है नेताजी कहन और इसके जो लेखक हैं तो साठ का आपका भी राइट आंसर होगा यानी कि मनोहर श्याम जोशी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, नासिकेतोपाख्यान के लेखक आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर इकसठ का राइट आंसर, नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? तो इकसठ का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर एक यानी कि सदल मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मगध कविता संग्रह की रचयिता कौन है? श्रीकांत वर्मा है, अशोक वाजपेयी है, मोहन राकेश हैं, रघुवीर सहाय है। तो क्वेश्चन नंबर बासठ का जो राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि श्रीकांत शर्मा सॉरी वर्मा आपका राइट आंसर श्रीकांत वर्मा। अगला क्वेश्चन है, सज्जन नाटक के रचनाकार कौन है?
क्वेश्चन नंबर तिरसठ है और तिरसठ का सही आंसर प्रसाद निराला पंत प्रेमचंद। तिरसठ का आपका राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि प्रसाद। अर्धनारीश्वर उपन्यास किसका है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है और चौंसठ का जो राइट आंसर है वह क्या होगा? चौंसठ का तो विकल्प नंबर एक विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? हिंदी नवरत्न के लेखक कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी, मिश्र बंधु, प्रताप नारायण मिश्र, कोई नहीं। तो पैंसठ का आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि मिश्र बंधु। संपत्ति शास्त्र के लेखक कौन है? श्रीधर पाठक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, कामता प्रसाद गुरु हैं या अज्ञेय हैं। क्वेश्चन नंबर छियासठ का सही आंसर बताना है तो छियासठ का आपका विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर ये आप कमेंट में जरूर बताएं इसका आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है? अवधि का निजी छंद है। अवधि का निजी छंद आपके लिए बताना है, निजी जो छंद है वह कौन सा है? चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, विकल्प नंबर एक बरवैया आपका सही आंसर होगा। बीसलदेव रासो में किस शैली का प्रयोग किया गया है? श्रृंगार, श्रृंगारिक, गेय, आख्यानिक, आख्यान या प्रबंध। तो अड़सठ का राइट आंसर है आपका गे, यहाँ पर सही आंसर है। बीसलदेव रासो में गे पद शैली का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर देख लेते हैं, ये है देखिए, सीखी लीनो मीन मृग खंजन कमल नैन, सीखी लीनो जस ओ प्रताप को कहानी है। ये किस जो है ये पंक्तियाँ किस कवि की हैं? ये पंक्तियाँ जो आपकी यहाँ पर दी गई हैं वह कौन से कवि हैं जिनकी ये पंक्तियाँ हैं? तो आपका यहाँ पर उनहत्तर का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर उनहत्तर का विकल्प नंबर एक यानी कि ठाकुर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? महादेवी वर्मा की रचना है निहार की भूमिका किसने लिखी थी? देखिए निहार जो रचना है ये महादेवी वर्मा की है और इसकी जो भूमिका लिखी थी वह कितन, किसने लिखी थी? तो सत्तर का विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। नौ दो ग्यारह होना अर्थ बताना है, इसका मुहावरा है ये नौ दो ग्यारह होना और इसका अर्थ होगा क्या होगा? भाग जाना। तो इकहत्तर का विकल्प नंबर एक राइट आंसर आपका यहाँ पर है। निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक नामवर सिंह हैं? वह कौन सी कृति है जिसके लेखक कौन है? नामवर सिंह हैं। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है बहत्तर का विकल्प नंबर बी दूसरी परंपरा की खोज। दूसरी परंपरा की खोज किसकी कृति है? नामवर सिंह की। गोबर प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? ये पात्र है प्रेमचंद जी के, वह कौन सा उपन्यास है जिसका ये पात्र है? तो आपका सही आंसर है तिहत्तर का विकल्प नंबर सी यानी कि गोदान। अगला क्वेश्चन क्या है? काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह कब हुई थी ये आपके लिए बताना है। चौहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी अठारह ईस्वी में। अगला क्वेश्चन क्या है? सुंदर है बेहग सुमन सुंदर मानव तुम सबसे सुंदर सुंदरतम में कौन सा काव्य दोष है? इसमें काव्य दोष बताना है, कौन सा काव्य दोष है यहाँ पर, तो बताइए। तो आपका यहाँ पर पचहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, अधिक पदत्व आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, वयम रक्षाम है, निबंध है, उपन्यास है, नाटक है, आलोचना है, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का सही आंसर बताना है। तो छिहत्तर का विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि उपन्यास, विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, अजो तरियोना ही रहो श्रुति सेवक एक अंग में अलंकार कौन सा है? रूपक, उत्प्रेक्षा, उपमा या श्लेष। सतहत्तर का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर डी, यानी कि श्लेष आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? इनमें से वर्तनी की पुष्टि, सॉरी, इनमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है। शुद्ध शब्द कौन सा है आपका यहाँ पर बताइए। तो अठहत्तर का राइट आंसर विकल्प नंबर एक, उज्ज्वल। देखिए उज्ज्वल इस प्रकार लिखा जाता है, उज्ज्वल, तो ये आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर है। बिल्कुल सही, यहाँ पर ये जो है डबल एक से ही यहाँ पर लिखे हुए हैं, यहाँ पर उज्ज्वल, सॉरी यहाँ, यहाँ पर ए, नहीं, यहाँ पर गलत लिखा है। उज्ज्वल में जो है डबल जा और वा जो जा रहते हैं ये आपके आदि रहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य हैं। तो क्वेश्चन नंबर उन्यासी का सही आंसर बताना है। तो उन्यासी का राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या है? विकल्प नंबर बी, यानी कि वल्लभाचार्य। फूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार कौन है? तो अस्सी का आपका जो राइट आंसर है, अस्सी का आपका सही आंसर है फूल नहीं रंग बोलते हैं, तो अस्सी का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक केदारनाथ अग्रवाल। अगला क्वेश्चन है, सैयद इब्राहिम का कवि नाम है। इनका सैयद इब्राहिम जो है, इब्राहिम, इनका कवि नाम क्या है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है इक्यासी का विकल्प नंबर बी रसखान। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से लोकोक्ति चुनिए। देखिए लोकोक्ति आपके लिए बताना है यहाँ पर कौन सी लोकोक्ति है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है बयासी का विकल्प नंबर डी, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, चौथा सप्तक में संकलित कवित्री है, तो तिरासी का राइट आंसर बताना है। तो चौथा सप्तक में संकलित कवित्री कौन है? तो सुमन राजी आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये चौथा तार सप्तक जो है सप्तक, इसमें सम्मिलित कवि हैं, संकलित कवि हैं, कवित्री हैं सुमन राजी। अगला क्वेश्चन है, जूही की कली कविता को किस संपादक ने अपने पत्र में बिना प्रकाशित किए वापस कर दिया था? ये आपके लिए बताना महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है और इसका जो राइट आंसर है चौरासी का विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर होगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी। यशपाल की आत्मकथा है, यशपाल की आत्मकथा कौन सी है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर पचासी का राइट आंसर, तो पचासी का आपका सही आंसर है यशपाल की जो आत्मकथा है वह आपके लिए कमेंट में यहाँ पर बताना है। आज का चैलेंज प्रश्न आपका है। अगला क्वेश्चन है, मनु भंडारी की कहानी नहीं है। देखिए नहीं पूछा है तो नहीं है, कौन सी नहीं है?
तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है छियासी का विकल्प नंबर आपका डी, यानी कि तीसरी हथेली। तीसरी हथेली आपका सही आंसर। उसने कहा था कहानी का मुख्य पात्र कौन है? खालसा से खालसा से है, लहना से है, या करतार से है, या परमिंदर से है? तो आपका सतासी का राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी लहना से है आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है किसका ललित निबंध संग्रह है? ये आपके लिए अट्ठासी का सही आंसर बताना है। तो अट्ठासी का राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ये ललित निबंध है, निबंध संग्रह किसका है? तो अट्ठासी का विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर विद्यानिवास मिश्र। तुलसीदास चंदन घिसों के लेखक हैं। तुलसीदास चंदन घिसे के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है नवासी का विकल्प नंबर एक हरिशंकर परसाई आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नब्बे, कविता की तीसरी आंख के रचनाकार कौन है? कविता की तीसरी आंख की रचनाकार आपके लिए बताना है। तो नब्बे का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर सी प्रभाकर श्रोत्रिय आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर नब्बे है, नब्बे का सी राइट आंसर है। माटी की मूर्तें किस विधा की रचना है? रेखाचित्र, संस्मरण, रिपोर्ताज, जीवनी। तो 91 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा विकल्प नंबर बी यानी कि संस्मरण आपका सही आंसर है। मेरी असफलताएं किसकी आत्मकथा है? तो बानवे का जो सही आंसर है मेरी असफलताएं किसकी आत्मकथा है? तो बानवे का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि गुलाब राय। दलित उपन्यास छप्पर के रचयिता कौन है? छप्पर के रचयिता कौन है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तिरानवे का विकल्प नंबर एक यानी कि जयप्रकाश करदम आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भाषा संवर्धनी सभा के संस्थापक थे तो कौन थे ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौरानवे और चौरानवे का जो राइट आंसर है आपका वह क्या होगा? तो आपका बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर चौरानवे का विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? तो आपका बिल्कुल सही आंसर है विकल्प नंबर सी बाबू तोताराम आपका यहाँ पर राइट आंसर है चौरानवे का विकल्प नंबर सी। सूरजपाल चौहान की कहानी है, कौन सी है ये आपके लिए बताना है पंचानवे में। सूरजपाल चौहान की कहानी है तो पंचानवे का बी राइट आंसर है। हैरी कब आएगा, ये आपका सही आंसर है। जूठन किस दलित साहित्यकार की रचना है, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 96 है, 96 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? तो D right answer Om Prakash Valmiki. अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, धूमिल को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? क्वेश्चन नंबर है 97, 97 का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर 97 का विकल्प नंबर एक कल सुनना मुझे। अगला क्वेश्चन क्या है, उत्तर कबीर पर व्यास सम्मान पाने वाले रचनाकार कौन है?
क्वेश्चन नंबर 98 का राइट आंसर बताना है। तो 98 का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर एक केदारनाथ से आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? काव्य अलंकार सूत्र वृत्ति है, वामन, उद्भट, रुद्रट या रुयक। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है निन्यानवे का विकल्प नंबर एक वामन। अगला क्वेश्चन है, श्रृंगार रस को रसराज मानने वाले विद्वान माने जाते हैं, भोजराज, मम्मट या विश्वनाथ या जगन्नाथ। तो सौ का आपका जो सही आंसर है, सौ का वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि भोजराज। यहाँ पर सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक कर लें। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सौ हो गए हैं, एक सौ एक बार क्वेश्चन आपका ये रहा। केवल मनोरंजन ना कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। किस विद्वान काव्य प्रयोजन है, किस विद्वान का काव्य प्रयोजन है, ये आपके लिए बताना है। देव भिखारी दास, मैथिली शरण गुप्त या पद्माकर। तो आपका राइट आंसर है एक सौ एक का विकल्प नंबर बी मैथिली शरण गुप्त। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, काव्य शोभा शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रोच्यते कथन किस ग्रंथ में उल्लिखित है? वह कौन सा ग्रंथ है जिसमें ये कथन जो है उल्लिखित है? तो 102 का राइट आंसर विकल्प नंबर सी काव्यादर्श आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, अवधि और ब्रज दोनों भाषाओं में रचना करने वाले कवि हैं, सूरदास, तुलसीदास, दोनों घनानंद। तो आपका यहाँ पर 103 का जो राइट आंसर है, 103 का आपका विकल्प नंबर बी तुलसीदास आपका सही आंसर। मगही किस भाषा उपभाषा की बोली है? मगही जो है ये किस उपभाषा की बोली है आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर 104 का विकल्प नंबर डी यानी कि बिहारी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 105 का सही आंसर है अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? तो 105 का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि स्वयंभू आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि किस प्रकार की है? वर्णात्मक, संकेतात्मक, अक्षरात्मक या ध्वन्यात्मक? तो आपका 106 का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि अक्षरात्मक आपका राइट आंसर। प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे। तो 107 का आपका जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर 107 का विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, बी जी खरे आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है ओकार बहुला, ओकार बहुला जो है, है अवधि, खड़ी बोली, ब्रज, हरियाणवी। तो 108 का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि विकल्प नंबर दो ब्रज आपका राइट आंसर। अघोष वर्ण का चयन करना है यहाँ पर कौन सा है अघोष वर्ण? अघोष वर्ण आपके लिए यहाँ पर चयन करना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 109 में आपका डी राइट आंसर है यानी कि विकल्प जो आपका चार है विकल्प नंबर चार में सा वह अघोष वर्ण है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर 110 यहाँ पर पूछा गया है घा का उच्चारण स्थान क्या है? तो घा का जो उच्चारण स्थान है वह है कौन सा? कंठ है। कंठ आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा है हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या कितनी है? तो इसमें वर्णों की संख्या बताना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है 111 का विकल्प नंबर सी यानी कि बावन। बावन आपका यहाँ पर विकल्प नंबर तीन राइट आंसर। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं?
क्वेश्चन नंबर 112 का राइट आंसर, 112 का आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, यानी कि छह भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो देखिए यहाँ पर मोक्ष की इच्छा रखने वाले के लिए प्रयुक्त एक शब्द होगा। मोक्ष की रख, इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द कौन सा है, तो 103 का, 113 का राइट आंसर विकल्प नंबर सी मुमुक्षु आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बृहत्तरी में कौन सा महाकाव्य नहीं आता, ये आपके लिए बताना है। 114 में राइट आंसर क्या होगा, तो बृहत्तरी में कौन सा महाकाव्य नहीं आता, तो 14 का विकल्प नंबर डी रघुवंशम आपका सही आंसर। मुक्तक छंद की प्रणेता कौन है, क्वेश्चन नंबर 115 है और इसके जो राइट आंसर है निराला आपका यहाँ पर सही आंसर, निराला आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है जगन्नाथ शब्द में सही संधि होगी, इसमें संधि आपके लिए बताना है स्वर विसर्ग व्यंजन कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 116 का विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, यानी कि विकल्प नंबर दो व्यंजन आपका यहाँ पर सही आंसर है। टोपी शुक्ला के लेखक हैं, तो इसकी आपके लिए यहाँ पर लेखक बताना है टोपी शुक्ला। टोपी शुक्ला के जो लेखक हैं वह हैं, तो आपका सत्रह का बी राइट आंसर है राही मासूम रजा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उच्चारण शब्द में उपसर्ग है, उच्चारण शब्द में उपसर्ग कौन सा होगा इसमें उपसर्ग, तो अठारह का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि उत, उत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है संस्कार में, सम सा सन सत्र सन्य। तो आपके यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं और 119 का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सम आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अरुण यह मधुमय देश हमारा गीत प्रसाद जी की कृति में है। ये जो गीत है ये प्रसाद जी की कौन सी कृति में, झरना में, स्कंदगुप्त में या चंद्रगुप्त में या लहर में। तो क्वेश्चन नंबर 120 का आपका जो राइट आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या है 120 का राइट आंसर, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो सही आंसर है बी राइट आंसर है, यानी कि चंद्रगुप्त आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है निम्न में से किसमें अक प्रत्यय नहीं है, नहीं है तो किसमें नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर 121 का राइट आंसर है क्या है विकल्प नंबर आपका सी यानी कि अर्क आपका राइट आंसर होगा। नाट्यशास्त्र के प्रणेता कौन है, तो क्वेश्चन नंबर 122 का राइट आंसर बताना है। तो 122 का राइट आंसर जो आपका यहाँ पर है वह क्या है, तो 122 का राइट आंसर बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि भरत मुनि आपका सही आंसर है। खुमान रासो के रचयिता कौन है, क्वेश्चन नंबर 123 है और इसका सही आंसर क्या है, चार विकल्प भी दिए गए हैं और 123 का राइट आंसर विकल्प नंबर एक दलपति विजय आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन है क्या है चूलिका किसका भेद है, क्वेश्चन नंबर 124 का सही आंसर बताना है और 124 का विकल्प नंबर बी यानी कि प्राकृत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है पृथ्वी कल्प की रचयिता कौन है, तो क्वेश्चन नंबर 125 है और इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर होगा, यानी कि गिरिजा कुमार माथुर आपका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें और कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।